ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 30 मई 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हें पहला पहला निश्चय चाहिए कि हमको पढ़ाने वाला स्वयं शांति का सागर, सुख का सागर बाप है। कोई मनुष्य किसी को सुख शांति नहीं दे सकता। बाबा हमें कहते हैं सुख शांति चाहिए तो किससे मिलेगी? सुख के सागर, शांति के सागर बाप से। और किस विधि से देते हैं बाबा सुख शांति? तो बाबा हमें पढ़ाते हैं। उस पढ़ाई को धारण करने से, उस पढ़ाई के अनुसार अपने कर्मों को परिवर्तन करने से हम सुख शांति की दुनिया के मालिक बनते हैं। और कोई मनुष्य नहीं, और कोई विधि नहीं जिससे हमें सुख शांति मिल सके। प्रश्न है, सबसे ऊंची मंजिल कौन सी है और उस मंजिल को पाने का पुरुषार्थ क्या है? तो बाबा कहते एक बाप की याद पक्की हो जाए, बुद्धि और कोई की तरफ ना जाए, ये ऊंची मंजिल है। क्योंकि सारी मंजिल के बाद तो इसी में है कि एक बाबा की याद पक्की हो, क्योंकि जितनी भी दुख अशांति का अनुभव है वो बुद्धि के भटकने के कारण होता है। देह और देह की दुनिया में जब बुद्धि भटकती है तो ही आत्मा असंतुष्टता, दुख अशांति का अनुभव करती। तो ऊंची मंजिल है कि एक बाबा में बुद्धि एकाग्र हो जाए। इसके लिए पुरुषार्थ क्या है? आत्म अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करना है। बुद्धि भटकती क्यों है? बाबा को याद क्यों नहीं करते? क्योंकि देह अभिमान है। तो पहले आत्म अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करना पड़े। जब तुम आत्म अभिमानी बन जाएंगे तो सब विकारी ख्यालात खत्म हो जाएंगे, बुद्धि का भटकना बंद हो जाएगा। लेकिन आत्म अभिमानीपन की अवस्था जम जाए, जिसको कहते हैं कि आत्म अभिमानी बन जाए, उसके लिए तो बहुत काल का पुरुषार्थ चाहिए। देह के तरफ बिल्कुल दृष्टि ना जाए, ये मंजिल है। क्योंकि देह देखते ही विकारी ख्यालात आते हैं, बुद्धि भटकती है देहधारियों में। इसके लिए आत्म अभिमानी भव।
ओम शांति। रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाप बैठ समझाते हैं, इनको ब्रह्मा बाबा को रूहानी बाप नहीं कहेंगे। मुरली कौन सुना रहे? रूहानी बाप शिव बाबा। और सुन कौन रहा है? रूहानी बच्चा, मैं आत्मा। आज के दिन को सतगुरुवार कहते हैं। गुरुवार कहना भूल है, क्योंकि गुरु तो अनेक हैं और उनका ऐसा महत्व नहीं है कि उनके लिए कोई वार रखा जाए। लेकिन बाबा कहते हैं सतगुरु एक, जो सुख शांति मुक्ति जीवन मुक्ति देते हैं, उस सतगुरु बाबा की याद में आज हम भोग लगाते हैं। तो बाबा कहते सतगुरुवार, गुरु लोग तो बहुत ढेर हैं, सतगुरु एक ही है। बहुत है जो अपने को गुरु भी कहते हैं और सतगुरु भी कहते हैं, है ना। मनुष्य का क्या है, कोई भी नाम अपने पे धर देते, सतगुरु भी रख देते हैं। अभी तुम बच्चे समझते हो गुरु और सतगुरु में तो फर्क है। अब सतगुरु तो शिव बाबा है, गुरु तो मनुष्य है। सतगुरु तो गति सदगति मुक्ति जीवन मुक्ति देते हैं, गुरु तो कुछ भी नहीं देते, तो कितना अंतर है। लेकिन मनुष्य तो अपने पर गुरु नाम भी रख देते और सतगुरु भी रख देते। सत्य अर्थात ट्रुथ, सत्य एक ही निराकार बाप को कहा जाता है, ना कि मनुष्य को। सच्चा ज्ञान तो एक ही बार ज्ञान सागर बाप आकर देते हैं। और सतगुरु में बाबा को सत क्यों कहते हैं? क्योंकि ट्रूथ, बाबा सत्य जानते हैं, ट्रूथ जानते हैं, और बाबा आकर वो ट्रूथ एक ही बार सुनाते हैं जिससे हम सच्ची सुख शांति की दुनिया के अधिकारी बन जाते हैं। मनुष्य मनुष्य को कभी सच्चा ज्ञान दे नहीं सकते। गॉड इज ट्रूथ, वो ही ट्रूथ सुनाते हैं और उसी ज्ञान से गति सदगति होती है। सच्चा है ही निराकार बाप, इनका नाम तो ब्रह्मा है, ये किसी को ज्ञान दे ना सके। ब्रह्मा में ज्ञान कुछ भी था नहीं। अभी भी कहेंगे इनमें सारा ज्ञान तो है नहीं, क्योंकि सारा ज्ञान तो शिव बाबा में है। सारा ज्ञान जिसमें हो तो ज्ञान सागर कहलाए। हमारे अंदर जब भरपूर ज्ञान होता तो भी हम मास्टर सागर कहलाते हैं। संपूर्ण ज्ञान तो ज्ञान सागर परम पिता परमात्मा में ही है, इसीलिए शिव बाबा ही ट्रुथ है, इसीलिए सतगुरु हैं और वो सत्य सुनाकर गति सदगति करते हैं। अभी ऐसा कोई मनुष्य है नहीं जो अपने को सतगुरु कहला सके।
सतगुरु माना संपूर्ण सत्य। जब तुम सत बन जाएंगे तो फिर ये शरीर नहीं रहेगा। जितना हम सत्य ज्ञान और सत्य बाप की याद का स्वरूप बनते हैं तो हम आत्मा सच्चे बन जाते। उसके बाद ये झूठा संसार, झूठी काया, झूठा शरीर नहीं रहता, फिर हम सचखंड में चले जाते हैं। मनुष्य को बाबा कहते हैं, मनुष्य को कभी सतगुरु कह नहीं सकते, क्योंकि मनुष्य तो खुद झूठे हैं, तो सतगुरु कैसे कहें। सतगुरु माना तो सत्य सुनाकर सचखंड का मालिक बनाने वाला। मनुष्य में तो पाई की भी ताकत नहीं है, है ना। नॉलेज is might कहते हैं, तो नॉलेज is power कहते हैं। तो सत्य हो तो ताकत हो, मनुष्य में तो ताकत नहीं है। ये खुद कहते हैं मैं भी तुम्हारे जैसा मनुष्य हूँ। कौन कहते हैं? ब्रह्मा बाबा। इसमें ताकत की बात उठ नहीं सकती। बाबा भी ताकत शिव बाबा से भरते हैं, हम बच्चे भी भरते हैं। ये तो बाप पढ़ाते हैं ना कि ब्रह्मा। ये ब्रह्मा भी उनसे पढ़कर फिर पढ़ाते हैं। तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ कहलाने वाले भी परमपिता परमात्मा सतगुरु से पढ़ते हो। तो हम ज्ञान के सागर नहीं हैं, हम ज्ञान सागर से पढ़कर दूसरे को सुनाते हैं। तुमको उनसे ताकत मिलती है। नॉलेज is power. सत्य ज्ञान की ताकत हमारे अंदर धारण होती जाती है। ताकत का मतलब ये नहीं है कि कोई को घूंसा मारो जो गिर पड़े, है ना। मनुष्य देखो फिजिकल ताकत है ना, शारीरिक बल को ताकत समझते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं ताकत तो आत्मिक बल को कहते हैं। जिस आत्मिक बल के आधार से आत्मा प्रकृति जीत बन जाती है, कोई को हराने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप अपने स्वधर्म में, अपने सत्य स्वरूप में स्थित हो जाते हैं तो बाकी सब आप पे ही आपकी सेवा में तत्पर हो जाते हैं। तो बाबा कहते हैं कोई घूंसा मारकर किसी को गिराना नहीं है ताकत। ये बाबा कहते हैं कि ये तो बाप पढ़ाते हैं ना कि ब्रह्मा, है ना। बाबा कहते हैं नहीं, ये तो रूहानी ताकत जो रूहानी बाप द्वारा मिलती है। याद के बल से तुम शांति को पाते हो और पढ़ाई से तुमको सुख मिलता है। सुना, याद के बल से शांति मिलती है क्योंकि विकर्म विनाश होते हैं, और पढ़ाई से सुख मिलता है क्योंकि सुख का संबंध कर्मों से है। और जितना पढ़ाई करते हैं ज्ञान समझ आता है, वृत्ति बदलती है, दृष्टि बदलती है, कृति बदलती है, तो दुख के अनुभूति से सुख की अनुभूति में जाते हैं। तो बाबा कहते हैं ज्ञान से सुख मिलता है।
जैसे और टीचर्स तुमको पढ़ाते हैं वैसे बाप भी पढ़ाते हैं, है ना। सोचो, बाप परमात्मा आकर पढ़ाते हैं, सतगुरु ट्रुथ सुनाते हैं, उसी से हमारी गति सदगति होती, उसी से हमें शांति और सुख मिलता। कल बाबा ने कहा ना, ज्ञान में भी सत्य का ज्ञान और योग का ज्ञान है, और उस ज्ञान के आधार से जब योग करते तो शांति मिलती, और जब उस ज्ञान के आधार से कर्म करते तो सुख मिलता। ये भी पढ़ते हैं, स्टूडेंट हैं, देहधारी जो भी है वो सभी स्टूडेंट हैं। बाप को तो देह है नहीं, क्योंकि जो देहधारी है वो आत्मा तो पुनर्जन्म लेकर पतित बनी है, तो वो अभी पढ़ती है पावन बनने के लिए। और बाबा को देह नहीं है, बाबा एवर प्योर है, वो निराकार है, वही आकर पढ़ाते हैं, है ना। और बाबा के सिवाय हर आत्मा देहधारी है, तो सब पतित बन जाते हैं, तब बाबा आकर पढ़ाते हैं। जैसे और स्टूडेंट्स पढ़ते हैं वैसे तुम भी पढ़ते हो। इसमें मेहनत की बात नहीं है। पढ़ने समय हमेशा ब्रह्मचर्य में रहते हैं, पढ़ाई का नियम ही ये है। ब्रह्मचर्य में पढ़कर जब पूरा करते हैं तब बाद में विकार में गिरते हैं। अब बाबा कहते हैं हमारी पढ़ाई का नियम क्या है, जब तक जीना है तब तक पढ़ना है। <laughs> तो इस एक जन्म संगम युगी ब्राह्मण जन्म हमें ब्रह्मचर्य में रहना है। मनुष्य तो मनुष्य जैसे ही देखने में आते हैं, कहेंगे ये फला आदमी है, ये एलएलबी है, ये फला ऑफिसर है। अब है तो मनुष्य, लेकिन बुद्धि में क्या रहता है, अपना पद, पोजीशन, पढ़ाई सब कुछ रहता है। पढ़ाई पर टाइटल मिल जाता है, शक्ल तो वही है। उस जिस्मानी पढ़ाई को तो तुम जानते हो, है ना। अब सोचो, पढ़ाई से मनुष्य एलएलबी ऑफिसर आदि बनता है, तो ऐसे ही बाबा कहते हैं सतयुग में भी देवता तो तुम दो हाथ दो पाँव वाले ही रहते हो, लेकिन तुम्हारा टाइटल देवता का बन जाता है, क्योंकि इस पढ़ाई से तुम्हारी सीरत और सूरत दैवी बन जाती है। अब बाबा कहते साधु संत आदि भी पढ़ाई करते हैं, वो शास्त्र पढ़ते पढ़ाते हैं, उनमें कोई बड़ाई नहीं है, उससे कोई को शांति तो मिल नहीं सकती। बाबा कहते हैं स्कूल की कॉलेज की पढ़ाई से, लौकिक पढ़ाई से तो कम से कम टाइटल मिलता है। अब वेद शास्त्रों की जो पढ़ाई करते हैं उनको क्या मिलता, उनको भी टाइटल मिलते हैं, लेकिन उनको भी कोई जो कहते हैं कि इस शास्त्र से ये सुख मिला, शांति मिली, ऐसा कुछ नहीं मिलता।
खुद भी शांति के लिए धक्के खाते हैं। जंगल में अगर शांति होती तो फिर वापस क्यों लौटते, है ना? जंगल से तो सब वापस आ गए शहरों में। <laughs> तो इसका मतलब जंगल में भी शांति नहीं है और शास्त्रों से भी शांति नहीं मिलती, इसीलिए फिर भी शांति के लिए भटकते हैं। मुक्ति को तो कोई पाता नहीं। जो भी अच्छे अच्छे नामी ग्रामी रामकृष्ण परमहंस आदि भी होकर गए हैं, वो भी सब पुनर्जन्म लेते लेते नीचे ही आए हैं। शिव बाबा ये बात बताते हैं कि भले ही दुनिया माने कि वो मुक्ति को पा गए, लेकिन ऐसा नहीं है। सारे साधु संत की आत्माएं भी, महात्माएं भी सब पुनर्जन्म लेकर यही हैं। मुक्ति, जीवन मुक्ति को कोई भी पाते नहीं। क्यों नहीं पाते? क्योंकि मुक्ति, जीवन मुक्ति दाता एक सतगुरु शिव बाबा है। जब तक वो संगम युग में नहीं आते तो कोई भी आत्मा सत्य को बिना जाने मुक्ति, जीवन मुक्ति में नहीं जा सकती न। सत्य ज्ञान समझे, यथार्थ योग सीखे, तब जाकर मुक्ति, जीवन मुक्ति में जाए। तमो प्रधान सबको बनना ही है। देखने में तो कुछ नहीं आता। अब देखो, देखने में तो आत्मा भी नहीं आती, आत्मा की यात्रा भी हमारी बुद्धि में नहीं कि ऐसे पूरे चौरासी का चक्र खत्म करके हम अंत में हैं। देखने में तो ये भी नहीं आता कि शिव बाबा आकर स्वर्ग की दुनिया बना रहे हैं, लेकिन जब बुद्धि से सोचो तो सब कुछ मालूम पड़ता है। कोई से पूछो तुमको गुरु से क्या मिलता है तो कहेंगे शांति मिलती है, परंतु मिलता कुछ भी नहीं है, है ना? क्योंकि शांति ऐसे सबको मिलती तो अनेकों ने गुरु धारण किए हैं तो सब शांत हो जाते ना, दुनिया शांत स्वरूप हो जाती। तो बाबा कहते शांति का अर्थ ही नहीं जानते, है ना। कई तो सोचते हैं आवाज़ बंद कर देना शांति है, लेकिन शांति का अर्थ ही नहीं जानते। शांति होती है शांति धाम में, जहाँ आत्मा बिल्कुल निरसंकल्प है, और शांति फिर होती है सुख धाम में भी, जहाँ सब कुछ करते हुए आत्मा आंतरिक शांति के अनुभव में है। अभी तुम बच्चे समझते हो बाबा ज्ञान का सागर है और कोई साधु संत गुरु आदि शांति का सागर हो ना सके। एक बाबा की महिमा है ज्ञान का सागर, सुख का सागर, शांति का सागर, पतित पावन, तो ये कर्तव्य और कोई कर ना सके। मनुष्य किसको सच्ची शांति दे नहीं सकते। सच्ची शांति माना अविनाशी शांति। क्षणभंगुर शांति तो कैसे भी मिल जाती है, लेकिन कोई आत्मा 21 जन्म तक शांत रहे ऐसी शांति कोई नहीं दे सकता। तुम बच्चों को पहले पहले तो निश्चय करना है, शांति का सागर एक बाप है जो हमको पढ़ाते हैं, और इस पढ़ाई को धारण करने से ही हम शांत स्वरूप बनते हैं।
सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है वो भी बाप ने समझाया है ना। तो बाबा योग का ज्ञान देते हैं जिससे हम शांत बनते हैं, और सृष्टि चक्र का ज्ञान देते हैं जिससे हम दैवी गुणवान श्रेष्ठ कर्म करने वाले सुख स्वरूप आत्मा बनते हैं। मनुष्य मनुष्य को कभी सुख शांति दे नहीं सकते। ये ब्रह्मा उनका रथ है, किसका? शिव बाबा का। तुम्हारे जैसा स्टूडेंट ही है। ये भी गृहस्थ व्यवहार में रहने वाला था, सिर्फ बाप को अपना रथ लोन पर दिया है, सो भी वानप्रस्थ अवस्था में। तुमको समझाने वाला तो एक बाप है। बाबा कहते हैं ब्रह्मा बाबा की महिमा ये है कि ब्रह्मा बाबा ने शिव बाबा को रथ लोन पर दिया, अपना शरीर लोन पर दिया। और दूसरा कि ब्रह्मा बाबा ने शिव बाबा के हर श्रीमत को पालन कर एग्जाम्पल सेट किया, लेकिन ज्ञान तो शिव बाबा सुनाते हैं। तो बाबा कहते हैं तुमको समझाने वाला एक बाप है, वो बाप कहते हैं सबको निर्विकारी बनना है। जो खुद नहीं बन सकते तो फिर अनेक प्रकार की बातें करेंगे, गालियां भी देंगे, है ना। जो जो चीज़ देखो, जो निर्विकारी बनता है उसको तो निर्विकारीपन के सुख का अनुभव होता है, जो नहीं बनता वो फिर गालियां देता है, विघ्न डालता है। समझते हमारा जन्म जन्मांतर का भोजन जो बाप का वर्षा मिला हुआ है वो छुड़ाते हैं। क्योंकि आप देखो दुनिया में मात पिता लौकिक में क्या समझते हैं कि हमारी सबसे बड़ी जिम्मेवारी है बच्चे की शादी कराना, है ना। तो शादी कराना माना उसको विकार का वर्षा दे देना, उसके विकार का इंतज़ाम करना। और फिर जो निर्विकारी नहीं बनते वो स्वाद नहीं चखते, जिनको विकारों का नशा चढ़ा हुआ है उनको तो ऐसा लगता है कि ये हमारा जन्म जन्मांतर का भोजन और बाप का वर्षा, लौकिक बाप का वर्षा छुड़ाते हैं, छीनते हैं, तो फिर वो बहुत हंगामे करते हैं। अब छुड़ाते तो वो बेहद का बाप है ना, हम थोड़ी छुड़ाते हैं। इनको भी उसने छुड़ाया, ब्रह्मा बाबा को भी, बच्चों को भी, बच्चों को भी बचाने की कोशिश किया। ब्रह्मा बाबा ऐसा तो नहीं कि शिव बाबा की श्रीमत मिली तो अन्यों को सुनाई, अपने बच्चों को नहीं छुड़ाया। अपने बच्चों को भी बाबा ने छुड़ाने की कोशिश की, जो निकल सके उनको निकाला। अब तुम बच्चों की बुद्धि में है कि हमको पढ़ाने वाला कोई मनुष्य नहीं है, है ना। इसीलिए हम जब सुनते हैं तो समझते हैं कि सतगुरु बाप हम आत्मा को गति, सदगति, मुक्ति, जीवन मुक्ति, सुख शांति के लिए ये ज्ञान दे रहे हैं। सर्वशक्तिवान एक ही निराकार बाप को कहा जाता है और किसको कहा नहीं जाता। और सारी शक्तियाँ किससे मिलती? ज्ञान और योग बल से। वही तुमको नॉलेज दे रहे हैं ना। Knowledge is might, knowledge is power.
बाप ही तुमको समझाते हैं, ये विकार तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है, इनको छोड़ो। फिर जो नहीं छोड़ सकते हैं वे इतना झगड़ा करते हैं। <laughs> माताएं भी कोई कोई ऐसी निकल पड़ती हैं जो विकार के लिए बड़ा हंगामा करती है, है ना। जो अच्छी चीज़ जिनको धारण नहीं होती, बुरी चीज़ ही उनका खजाना है, और वो बुरी चीज़ कोई छुड़ाए तो फिर हंगामा तो वो करते हैं। अभी तुम हो संगम युग पर, ये भी कोई नहीं जानते कि ये पुरुषोत्तम संगम युग है। बाबा ने कहा ना, इन दो आंखों से तो कुछ भी देखने में नहीं आता। सोचो, धरती पर भगवान आए, मनुष्य से देवता बना रहे हैं, युग परिवर्तन हो रहा है, लेकिन जब तक ज्ञान नेत्र ना मिले तो मनुष्य को नहीं पता चलता ये पुरुषोत्तम संगम युग है। बाप कितना अच्छी रीति समझाते हैं। बहुत है जिनको पूरा निश्चय है, कोई को सेमी निश्चय है, कोई को सौ प्रतिशत, कोई को दस प्रतिशत भी है, है ना। क्योंकि बैठे हैं, देखो जानते हैं, जानने का निश्चय है, कई को मानने तक निश्चय है, और जिनको सौ परसेंट निश्चय है वो चलते भी बाबा के ज्ञान के आधार से है। तो देखा जाता है कि निश्चय के आधार से हमारे चलन में अंतर पड़ता है। अब भगवान श्रीमत देते हैं, बच्चे मुझे याद करो, है ना। तो कई ये जानते हैं कि बाबा को याद करना है, कई मानते हैं कि सचमुच बाबा को याद करने से विकर्म विनाश होंगे, कई याद करते हैं और याद का बल और फल अनुभव करते हैं, तो इसका मतलब उनको सौ परसेंट निश्चय है। तो बाबा कहते ये है बाप का बड़ा फरमान, निश्चय हो तब तो उस फरमान पर चले ना। तो जो चलते हैं तो पता चलता है हाँ इनको पूरा निश्चय है। बाप कहते मेरे मीठे बच्चों, तुम अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, इनको याद नहीं करना है। मैं नहीं कहता, बाबा मेरे द्वारा तुमको कहते हैं, है ना। शिव बाबा कहते हैं इनको याद नहीं करो, मुझे करो। ब्रह्मा बाबा कहते हैं मैं नहीं कह रहा मुझे याद करो, इनको करो। जैसे तुम बच्चे पढ़ते हो ये भी पढ़ता है, सभी स्टूडेंट हैं, पढ़ाने वाला तो एक टीचर है, तो हमें किसे याद करना है? परम पिता, परम शिक्षक, सतगुरु को याद करना है। वो तो सब मनुष्य पढ़ाते हैं, यहाँ तो तुमको ईश्वर पढ़ाते हैं। और ईश्वर पढ़ाते हैं तो जैसे मनुष्य की पढ़ाई से हम डॉक्टर इंजीनियर बनते हैं, ईश्वर की पढ़ाई से हम देवता बनते हैं। लेकिन जो टीचर पर निश्चय रखे और फिर पढ़ाई पर चले वो तो बनेंगे ना।
तुम आत्माएं पढ़ती हो, तुम्हारी आत्मा फिर पढ़ाती भी है। इनमें बहुत आत्म अभिमानी बनना है। इस पूरे ज्ञान में आत्म अभिमानी बनना पड़े, क्योंकि परमात्मा पढ़ाते हैं, आत्मा पढ़ती है और आत्मा अपने भविष्य को बनाती है पढ़ाई के द्वारा। तो जिस आत्मा को रियलाइज होता है मैं एक आत्मा हूँ और मुझे मेरे बाप की श्रीमत पर चलना है और मेरी भविष्य तकदीर बनानी है, वही इस पढ़ाई पर अटेंशन देते हैं। तो आत्म अभिमानी तो बनना पड़े। बैरिस्टर इंजीनियर भी आत्मा ही बनती है। आत्मा को अब देह अभिमान आ गया है, है ना। आत्मा इस शरीर के द्वारा जो पोजीशन लेती है, पद लेती है, उसके अभिमान में रहती है। आत्म अभिमानी के बदले देह अभिमानी बन पड़े हैं। अब आत्म अभिमानी हो तब विकारी नहीं कहला सकते। आत्म अभिमानी को तो अपने स्वरूप का, अपने भविष्य का, अपने बाप का नशा रहता है और देह अभिमानी को स्थूल प्राप्तियों का, वस्तु व्यक्ति वैभव का नशा रहता है। तो बाबा कहते आत्म अभिमानी हो तब विकारी नहीं कहला सके, क्योंकि आत्मा का खजाना तो उसकी पवित्रता है। तो आत्म अभिमानी कभी भी विकारी नहीं बनते, क्योंकि विकारी बनते ही उनका खजाना घट जाता है। उनको कभी विकारी ख्यालात भी नहीं आ सकता। देह अभिमान से ही विकारी ख्याल आते हैं, फिर विकार की ही दृष्टि से देखते हैं, है ना। जैसी स्मृति वैसी दृष्टि। देह अभिमान में दृष्टि भी विकारी होती है, विकार इमर्ज भी रहते हैं। आत्म अभिमानी स्थिति में पवित्रता इमर्ज रहती है। अपना पवित्र देश, अपना परम पिता, पवित्रता का सागर, पवित्र सतयुग याद रहता है, तो विकारी ख्याल नहीं आते। देवताओं की विकारी दृष्टि कभी हो नहीं सकती, इसीलिए तो आज भी देवताओं के चित्रों पर भी विकारी दृष्टि नहीं जाती, क्योंकि उनकी दृष्टि विकारी नहीं है, तो वहाँ उनके सम्मुख खड़े होने से चित्र के सम्मुख भी हमारी दृष्टि बदल जाती है। ज्ञान से फिर दृष्टि बदल जाती है। अभी ज्ञान रख, जैसे जैसे ज्ञान, मैं कौन, मैं किसका, मेरा लक्ष्य क्या है, मेरा आदि अनादि स्वरूप क्या, जब ये स्मृति बदलती है तो दृष्टि भी बदल जाती है। सतयुग में ऐसे थोड़ी प्यार करेंगे, डांस करेंगे, वहाँ की डांस भी ऐसी नहीं, वहाँ का प्यार भी ऐसा नहीं। वहाँ प्यार करेंगे परंतु विकार की बांस नहीं होगी।
यहाँ तो बात में भी विकार की बांस होती है, संबंध संपर्क में भी विकार की बांस होती है और प्यार में तो विकार की बांस भरी पड़ी होती है। जन्म जन्मांतर विकार में गए हैं तो वो नशा बहुत मुश्किल उतरता है, है ना। जब पूरा इतना अपनी तपस्या में रहे कि आत्म अभिमानी बन एक बाप को याद करें, तब जाकर विकार का नशा धीरे धीरे उतरता है। बाप निर्विकारी बनाते हैं तो कई बच्चियां तो बिल्कुल मजबूत हो जाती हैं। बस हमको तो पूरा निर्विकारी बनना है, हम अकेले थे अकेले ही जाना है, है ना। तो देह को भी भूल कर पूरा आत्म अभिमानी बनते हैं। उनको कोई थोड़ा टच करेगा तो अच्छा नहीं लगेगा, कहेंगे ये हमको हाथ क्यों लगाते हैं, इनमें विकारी बांस है। ये जो हाथ लगाना, गले लगना, ये सब विकार की निशानियाँ हैं, है ना। वैसे तो आत्मा को स्नेह को व्यक्त करने के लिए कोई हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये सब विकारी बांस की चीज़ें हैं। विकारी हमको टच भी ना करे, इस मंजिल पर पहुंचना है कि हम आत्मा को इतनी पवित्रता, इतना स्नेह हो कि विकारी की ना खुद को कोई उत्कंठा हो किसी को टच करने की, ना किसी का टच हमें अच्छा लगे। देह तरफ बिल्कुल दृष्टि ही ना रहे। वो कर्मातीत अवस्था अभी बनानी है। अभी तक ऐसा नहीं है कि सिर्फ आत्मा को ही देखते हैं, क्योंकि अभी पूरी आत्म अभिमानी स्थिति पक्की हुई नहीं है। ये मंजिल है, है ना, अभी भी पहुंचना है। बाप हमेशा कहते रहते हैं बच्चे अपने को आत्मा समझो, है ना, लेकिन जितना निश्चय होगा उतना ही श्रीमत पर चलेंगे। अपने को आत्मा समझने के लिए भी बहुत अच्छा अंतर्मुखता का अभ्यास चाहिए और आत्मा समझ कर बैठे, कर्म करते आत्मा समझे, अटेंशन चाहिए, तब आत्म अभिमानी स्थिति पक्की हो। ये शरीर दुम है जिसमें तुम पाठ बजाते हो, है ना, तो दुम के पीछे थोड़ी पड़ना, ये दुम तो छूट जाएगी। कई कहते हैं इनमें शक्ति है, परंतु शक्ति की कोई बात ही नहीं है, तो पढ़ाई है, है ना। ये कोई चमत्कारी शक्ति नहीं है जो किसी में है किसी में नहीं, ये तो पढ़ाई है। बाबा हर बच्चे को पढ़ा रहे हैं, जो पढ़ेगा सो करेगा सो पाएगा। जैसे और भी पढ़ते हैं ये भी पढ़ते हैं, ब्रह्मा बाबा भी पढ़ते हैं, ब्रह्मा बाबा भी पढ़कर ब्रह्मा बाबा बनते हैं, तो हम भी पढ़ेंगे तो बनेंगे। प्योरिटी के लिए कितना माथा मारना पड़ता है, क्योंकि किसी को अगर प्योरिटी का स्वाद नहीं चखा है और उससे इम्प्योरिटी छुड़वाएं तो वो तो बहुत जैसे है ना हंगामा मचाते हैं, क्रंदन करते हैं, बड़ी मेहनत है। इसलिए बाप कहते एक दो की आत्मा को देखो, क्योंकि जब आत्मिक दृष्टि से भी देखते हैं तो उस दृष्टि से भी आत्मा की स्मृति जागृत होती है, फिर उसको पवित्रता का ज्ञान जो है धारण करने में इजी होता है। सतयुग में भी तुम आत्म अभिमानी रहते हो, वहाँ तो रावण राज्य ही नहीं, विकार की बात ही नहीं है ना। जहाँ आत्म अभिमानी स्थिति है वहाँ विकार की बात नहीं, क्योंकि आत्मा में विकार है ही नहीं। विकार तो इस दुनिया की चीज़ है, देह अभिमान में विकार आता है। यहाँ रावण राज्य में सब विकारी हैं, इसलिए बाप आकर निर्विकारी बनाते हैं। इसलिए बाप आकर हमें अपना परिचय देते, बाप का परिचय देते, घर का, आने वाली दुनिया का, और हमारा बुद्धि योग इस विकारी दुनिया से निकाल कर हमें निर्विकारी बनाते। नहीं बनेंगे तो सज़ा खानी पड़ेगी। आत्मा पवित्र बनने बिगर ऊपर जा न सके, क्योंकि ऊपर तो पवित्र धाम है, बाबा तो पवित्रता का सागर है, कैसे जाएंगे वहाँ जब वहाँ की फ्रीक्वेंसी और हमारी फ्रीक्वेंसी अलग है। हम पतित, वो पावन घर, कैसे जाएंगे? हिसाब किताब चुक्त तो करना पड़ता है। अब हिसाब किताब भी चुक्त करना है, पवित्र भी बनना है, और फिर जो भी हिसाब किताब आते हैं शक्तियों के आधार से उन्हें चुक्त करना है। फिर भी पद कम हो पड़ता है। बाबा कहते कई बार हिसाब किताब दो विधि से चुक्त होता है, एक प्यार से बाबा की श्रीमत पर चलकर, दूसरा मार से सज़ा खाए। अब सज़ा खाने वाले का हिसाब किताब तो चुक्त हुआ, लेकिन उसको पद नहीं मिलता। ये राजधानी स्थापन हो रही है। बच्चे जानते हैं स्वर्ग में एक आदि सनातन देवी देवताओं का राज्य था। पहले पहले तो ज़रूर एक राजा रानी होंगे, फिर डायनेसिटी होगी, है ना, फिर वो राजा रानी अपने बच्चों को सौंपेंगे। प्रजा ढेर बनती है, उसमें अवस्थाओं में फ़र्क पड़ेगा। बाबा कहते अब राजा की अवस्था और प्रजा की अवस्था तो एक नहीं होगी ना, अवस्था भी एक नहीं होगी, व्यवस्था भी एक नहीं होगी। तो जिनको पूरा निश्चय नहीं वो पूरा पढ़ भी ना सके, क्योंकि टीचर पर जितना निश्चय होगा उतना पढ़ाई भी धारण होगी। इसलिए बाबा कहते हैं निश्चय के आधार से पढ़ाई होती है। पवित्र बन ना सके और पढ़ाई जितना धारण होती है, ज्ञान की पढ़ाई, योग की पढ़ाई, उसी ज्ञान बल योग से पवि योग बल से पवित्र बनते तो पवित्र भी नंबरवार बनते। आधा कल्प के पतित एक जन्म में 21 जन्मों के लिए पावन बने, ये मासी का घर है क्या?
सोचो, आधा कल्प के पतित एक जन्म में ऐसा पावन बनते हैं जो 21 जन्मों तक पवित्रता, सुख, शांति का राज्य रहता। अभी कोई मासी का घर तो नहीं है ना, भले ही हमें डबल इंजन लगी हुई है, शिव बाबा भी है, ब्रह्मा बाबा भी है, लेकिन फिर भी पुरुषार्थ तो पूरा करना पड़े। मुख्य है ही काम की बात, है ना, क्योंकि काम, काम के आधार से ही सारे विकार, काम विकार ही देह अभिमान का मुख्य कारण है। क्रोध आदि का इतना नहीं है, कहाँ बुद्धि जाती, क्योंकि कामेशु क्रोधेशु है। जब देही अभिमानी बनते, काम पर विजय पाते, दृष्टि बदलती तो क्रोध मुक्त भी हो जाते। कहाँ बुद्धि जाती है तो ज़रूर बाप को याद नहीं करते हैं, क्योंकि बाप को याद करेंगे तो बुद्धि का भटकना बंद हो जाएगा। बुद्धि का भटकना अर्थात देह अभिमान है, और बाप को याद करेंगे तो देह अभिमान तो खत्म होना चाहिए ना। बाप की याद पक्की हो जाएगी तो फिर और कोई की तरफ बुद्धि नहीं जाएगी। बहुत ऊंची मंजिल है। पवित्रता की बात सुनकर आग में जल मरते हैं, है ना। पवित्र बने भी नहीं है, सुनकर ही जल मरते हैं कि आप ऐसी बात क्यों कहते हो, अरे आपको नहीं बनना है आप नहीं बनो, लेकिन क्या है कि सुनकर भी जल मरते हैं, क्योंकि इतना विकारों को जैसे अपनी संपत्ति समझते हैं। कहते ये बात तो कोई कभी कोई ने कही नहीं, कोई शास्त्र में है नहीं, बड़ा मुश्किल ही समझते हैं, जबकि है शास्त्र में कि <laughs> काम महाशत्रु है, लेकिन फिर भी बुद्धि में नहीं बैठता। ये वो तो है ही निवृत्ति मार्ग का अलग धर्म, उनको तो पुनर्जन्म ले फिर भी संन्यास धर्म में ही जाना है, वही संस्कार ले जाते हैं। अब संन्यासी तो एकदम अलग धर्म है, संन्यासी पवित्र बनते हैं, लेकिन वो तो फिर घर बार छोड़ते हैं, फिर अपने ही संन्यास धर्म में जन्म लेते हैं। तुमको तो घर बार छोड़ना नहीं है, समझाया जाता है भल घर में रहो, उन्हों को भी समझाओ। अब है संगम युग। बाबा कहते हैं घर गृहस्थ छोड़ना क्यों, सेवा के लिए तो सेवा घर में भी रह के करो ना, उनकी करो, वो भी आत्मा ही है, उनको समझाओ ये संगम युग है। पवित्र बनने बिगर सतयुग में देवता बन नहीं सकेंगे, है ना। तो उनको भी समझाओ, जिस कारण से आप पवित्रता की धारणा कर रहे हैं उनको भी समझाओ कि मेरा लक्ष्य है देवता बनना, तो पवित्र नहीं बनेंगे तो कैसे बनेंगे। थोड़ा भी ज्ञान सुनते हैं तो प्रजा तो बनती जाती है, प्रजा तो ढेर होती है ना।
सतयुग में वजीर भी नहीं होते, क्योंकि बाप संपूर्ण ज्ञानी बना देते हैं। तो वजीर आदि तो चाहिए अज्ञानियों को। इस समय देखो एक दो को मारते कैसे हैं। दुश्मनी का स्वभाव कितना कड़ा है। ये दुश्मन बनाने का, दुश्मन बनने का भी बहुत कड़ा स्वभाव है, है ना। अभी तुम समझते हो हम ये पुराना शरीर छोड़ जाकर दूसरा लेते हैं, तो ये सारे स्वभाव संस्कार हमें अब छोड़ने हैं। अब हमें आत्म अभिमानी बनना है। आत्मा के मूल स्वरूप में ऐसे कोई संस्कार नहीं होते। कोई बड़ी बात है क्या? वो दुख से मरते हैं, तुमको सुख से बाप की याद में जाना है। शरीर तो सबको छोड़ना है, लेकिन अंत मते सो गति है। तो हमें ऐसा ऐसा पुरुषार्थ करना है कि इतने सुख स्वरूप शांत स्वरूप बने कि शरीर सुख में छोड़े, दुख में नहीं। क्योंकि जैसी अवस्था में शरीर छोड़ेंगे वैसा जन्म होगा। जितना मुझ बाप को याद करेंगे तो और सब भूल जाएंगे, कोई भी याद नहीं रहेगा। परंतु वो अवस्था तब हो जब पक्का निश्चय हो। निश्चय नहीं तो याद भी ठहर नहीं सकती, है ना। इसलिए मूल बात है बाप पर निश्चय कि यही बाप टीचर सतगुरु है, यही वर्षा देने वाला, पद देने वाला, यही मुक्ति जीवन मुक्ति देने वाला बाबा है। नाम मात्र सिर्फ कहते हैं, निश्चय ही नहीं तो याद काहे को करेंगे। फिर निश्चय नहीं है तो जिन देहधारियों को समझते हैं ना कि इनसे प्राप्ति मिलेगी, इनसे सुख मिलेगा, तो उनके पिछाड़ी पड़ते हैं। सबको एक जैसा निश्चय तो नहीं है ना। निश्चय है कि मेरे सर्व संबंध सर्व प्राप्तियां एक बाप से हैं, यही बाप मेरा बाप टीचर सतगुरु माता बंधु सखा स्वामी शिक्षक साजन सब कुछ है। तो ये निश्चय है। बाबा निश्चय, बाबा कहते हैं माया निश्चय से हटा देती है ना। माया क्या करती है, सबसे पहले निश्चय से ही हटा देती है ना। सोचेंगे कि इतनी सारी देहधारी हैं, ये कुछ नहीं देते, एक बाबा जो दिखता भी नहीं उससे मिलता है सब कुछ। जैसे कि वैसे बन जाते हैं। पहले पहले तो निश्चय चाहिए बाप में, है ना। और निश्चय के लिए भी देखो महसूसता चाहिए। हर आत्मा को अनुभव भी होता है कि बाप से सब कुछ मिल रहा है जो आज तक ढूंढ रहे थे, लेकिन बैठकर उस महसूसता के आधार से पक्का करना पड़े, तब निश्चय में स्थित हो। संशय रहेगा क्या कि ये बाप नहीं है? बेहद का बाप ही ज्ञान देते हैं, है ना। रोज़ इतना ज्ञान सुनाते हैं, पालना करते हैं, उस पर कैसे संशय होता है?
ये तो कहता है मैं सृष्टि के रचयिता और रचना को नहीं जानता था। ब्रह्मा बाबा भी यही कहते हैं, मेरे को कोई तो सुनाएगा ना। अब ब्रह्मा बाबा तो जोहरी था, ब्रह्मा बाबा कोई ये ज्ञान थोड़ी जानता था, तो ये ज्ञान कहाँ से आया? किसी ने तो सुनाया ना। मैंने बारह गुरु किए, उन सबको छोड़ना पड़ा। गुरु ने तो ज्ञान दिया नहीं। अगर कोई भी गुरु बाबा को तृप्त करते तो उनको छोड़ते थोड़ी। सतगुरु ने अचानक आकर प्रवेश किया, समझा पता नहीं क्या होना है। गीता में भी है ना, अर्जुन को भी साक्षात्कार कराया। अर्जुन की बात है नहीं, ये तो रथ है ना, ये भी पहले गीता पढ़ता था, है ना। तो बाबा कहते उस अर्जुन की बात नहीं है और उस रथ की बात नहीं है, ये अर्जुन है ब्रह्मा बाबा और रथ है इनका शरीर, और इनमें बैठ बाबा आकर ज्ञान सुनाते हैं। बाप ने प्रवेश किया, साक्षात्कार कराया कि ये तो बाप ही ज्ञान देने वाला है, तो इस गीता को फिर छोड़ दिया। तो बाबा कहते शिव बाबा ने जब प्रवेश किया तभी ब्रह्मा बाबा को भी ज्ञान मिला, उससे पहले तो बाबा में ज्ञान नहीं था। बाप है ज्ञान का सागर, हमको तो वही बताएगा ना, गीता है माई बाप, वो बाप ही है जिसको त्वमेव माताश्च पिता कहते हैं, क्योंकि बाप आकर गीता सुनाते हैं। गीता माँ है, शिव बाप है, और दोनों कंबाइंड होकर भगवानुवाच जब सुनाते हैं तो हम उस, हमारी उससे सदगति होती है। तो बाबा कहते वो रचना रचते हैं, अडॉप्ट करते हैं ना, है ना। शिव बाबा भी देखो ब्रह्मा बाबा को पहले अडॉप्ट करते और फिर उनके द्वारा बच्चों को अडॉप्ट करते। ये ब्रह्मा भी तुम्हारे जैसा है। बाप कहते इनकी जब भी जब वानप्रस्थ अवस्था होती है तब मैं प्रवेश करता हूँ। कुमारियाँ तो है ही पवित्र, उनके लिए तो सहज है। शादी के बाद कितने संबंध बढ़ जाते हैं, इसलिए देही अभिमानी बनने में मेहनत लगती है, है ना। शादी के बाद तो और भी मुश्किल, क्योंकि जब कुमारी रहते तो विकार भी इतने नहीं, और फिर संबंध के भान में भी बुद्धि नहीं फंसी होती, और फिर वो सब कुछ हटाने में शादी के बाद तो मेहनत लगती है। वास्तव में तो आत्मा शरीर से अलग है, परंतु आधा कल्प देह अभिमानी रहे हैं। बाप आकर अंतिम जन्म में देही अभिमानी बनाते हैं तो मुश्किल भासता है। बाबा ने कहा ना, तिरसठ जन्मों की जंग निकले और हम इक्कीस जन्मों के लिए भरपूर हो जाएं, ये मासी का घर तो नहीं है। पुरुषार्थ करते करते भी कितने थोड़े पास होते हैं, आठ रतन ही निकलते हैं, है ना। सोचो इतना बड़ा यज्ञ, इतने बच्चे, और पास विद ऑनर कितने होते हैं? आठ।
अपने से पूछो, हमारी लाइन क्लियर है? माना हम एक बाबा की याद में रहते हैं, एक बाप के सिवाय और कुछ याद तो नहीं आता। ये अवस्था पिछाड़ी में होगी, आत्म अभिमानी बनने में बहुत मेहनत है। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लधे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, ज्ञान से अपनी दृष्टि का परिवर्तन करना है। आत्म अभिमानी बन विकारी ख्यालात समाप्त करने हैं। किसी भी विकार की बांस न रहे, देह तरफ बिल्कुल दृष्टि न जाए। बेहद का बाप ही हमें पढ़ाते हैं, ऐसा पक्का निश्चय हो तब याद मजबूत होगी। ध्यान रहे, माया निश्चय से ज़रा भी हिला न दे। वरदान है सेवा भाव से सेवा करते हुए आगे बढ़ने और बढ़ाने वाले निर्विघ्न सेवाधारी भव। बाबा कहते सेवा भाव सफलता दिलाता है, है ना। सेवा भाव किसी आत्मा का कल्याण करने का भाव, बाप के निमित्त बनने का भाव, ये भाव सफलता दिलाता है। सेवा में अगर अहम भाव आ गया है ना कि मैं करता हूँ, निमित्त भाव निर्माण भाव अगर समाप्त हो गया तो उसको सेवा भाव नहीं कहेंगे। किसी भी सेवा में अगर अहम भाव मिक्स होता है तो मेहनत भी ज़्यादा और समय भी ज़्यादा लगता और स्वयं की संतुष्टता भी नहीं होती, क्योंकि बाप की शक्ति भी नहीं मिलती और दुआएं भी और आशीर्वाद भी नहीं मिलते, तो मेहनत भी ज़्यादा और संतुष्टता भी नहीं। सेवा भाव वाले बच्चे स्वयं भी आगे बढ़ते हैं और दूसरों को भी आगे बढ़ाते हैं। निमित्त बनना तो बहुत इजी है ना, जिम्मेवारी लेने से थकान भी होती है, माना जिम्मेवारी ले निमित्त बनकर, मैं पन से नहीं, तो उसमें थकान भी ज़्यादा होती है और ख़ुद को संतुष्टता भी नहीं होती, क्योंकि सेवा भाव से जो दुआएं मिलती हैं उससे झोली भरपूर होनी चाहिए। तो बाबा कहते हैं वे सदा उड़ती कला का अनुभव करते हैं, उनका उमंग उत्साह स्वयं को भी निर्विघ्न बनाता और दूसरों का भी कल्याण करता है, क्योंकि वो देते देते खाली नहीं होते, भरते हैं। तो भरने वाला सदा उमंग उत्साह में रहता और उनके द्वारा औरों की भी झोली सहज भरती।
स्लोगन है, ज्ञानी तो आत्मा वो है जो महीन और आकर्षण करने वाले धागों से भी मुक्त है। कई ऐसे महीन धागे होते हैं जो अंदर रहते तो हैं पर उनका हमें एहसास भी नहीं होता। कई ऐसे लगाव के धागे होते हैं देहधारियों के साथ जिनको हम ऐसा समझते हैं कि हमारा खास लगाव नहीं है, लेकिन समय पर ऐसे धागे हमें खींच देते हैं। या कोई मान शान या स्वार्थ, छिपे हुए स्वार्थ के धागे जो हमें समय पर धोखा देते हैं और दुखी करते हैं। तो बाबा कहते हैं जो अच्छे ज्ञानी होते हैं वो इन महीन और आकर्षण करने वाले धागों को भी पहचान कर योग बल और के आधार से इनसे भी मुक्त बनते हैं। अच्छा, ओम शांति। आज सतगुरुवार है। आज हम सभी साढ़े सात बजे सुबह मुरली मंथन के लिए जूम पर प्रस्तुत होंगे और फिर आठ बीस पर प्यारे बाप दादा को संगठन में भोग स्वीकार कराएंगे। ओम शांति।